नमस्कार मैं हूँ सुशान सिना चाइनीज वाइरस पूरी दुनिया में कहे ढ़ा रहा है और इंदुस्तान में भी इसने को हराम मचा रहा है कोरोना हर दिन के साथ देश में नया रिकॉर्ड बना रहा है दस शहरों के आकड़े बेहत डराने वाले आपको नज़र आएंगे जब मैं आपको दिखाऊंगा दिल्ली और मुंबई में कोरोना का कैसे बहुत बड़ा ब्लास्ट हुआ है ये आपको बताएंगे लेकिन पहले 24 गंटे का आकड़ा देख लीजिए कोरोना मीटर देख लीजिए जो बेहत चौकाने वाला है बीते 24 गंटे में कोरोना के 9,851 नए केसे सामने आ गए हैं यानि करीब करीब अब मान के चलिए कि हम 10,000 केस पर डेके करीब पहुँच रहे हैं और ये बहुत दराबना आकड़ा है क्योंकि पहले आप देखिए केसे आते थे 100, 200, 500, 600 करते करते 2000 रोज आने लगे फिर 4000 फिर 5000 और अब हम 10,000 के आकड़े के करीब पहुँच गए हैं तो आप अंदाज़ा लगाईए कि स्थिती क्या से क्या होती जा रही है करोना का मीटर कुल केसिस का 2,26,000 के पार चला गया है सबसे परिशान करने वाली तस्वीर इस वक महराश और दिल्ली की है जहां करोना का काटा हर दिन के साथ स्पीड पकड़ता जा रहा है तो आपको आकड़े दिखाता हूँ ये पहले पूरे भारत की तस्वीर देख लीजे 2,26,770 करोना के केसिस सामने आ चुके है और मरने वालों का आकड़ा 6,348 पर पहुंच चुका है और इनमें रिकवरी 1,9,462 लोगों की हुई है यानि करीब आप मानके चलिए कि जितने लोग पॉजिटिव निकल रहे हैं उनमें आधे के आसपास, 48-46% के आसपास लोग रिकवर होकर घर जा रहे हैं 6,348 की मौत हुए लेकिन ये आकड़ा बहुत तेजी से मीटर की तरह भाग रहा है जैसे आप पेट्रोल बरवाते हैं और वो मीटर भागता है वैसे ये आकड़ा रोज तेजी से भाग रहा है और ये चिंता का विशे है क्योंकि अगर ये तेजी से भागेगा और नीचे रिकवरी का आकड़ा स्लो पड़ा तो दिक्कत खड़ी हो जाएगी अब आपको 24 गंटे में भारत में कैसे रिकॉर्ड केसे सामने आए हैं वो दिखा देता हूँ ये सबसे जादा डराने वाला आकड़ा है 9,851 केस 24 गंटे में ये आज तक का रिकॉर्ड है इतना नहीं आया लेकिन दिक्कत यह है कि रोजी नया रिकॉर्ड बन जा रहा है ये घट नहीं रहा है हर रोज नया रिकॉर्ड बन रहा है और मरने वालों का आकड़ा देखिए एक दिन में 273 जाने कोरोना की वज़े से गई है ये रेड जो आपको हिस्सा दिख रहा है न यही सबसे चिंता का विशह है यही सबसे खत्रे की घंटी है कि मरने वालों का आकड़ा भी बढ़ रहा है और रोज केसिस जो सामने आ रहे है उनका आकड़ा भी बढ़ता जा रहा है अब आपको जिन अलग-अलग देश के अलग-अलग शब का इस्तमाल क्यों कर रहे है कुल केसिस दिल्ली में 25,004 हो चुके है और मरने वालों का आकड़ा दिल्ली में 650 हो गया है 25,000 केस मरने वाले 650 24 गंटे में 1369 केस सामने आये है और मरने वाले पेशेंट्स बीते 24 गंटे में 22 थे अब दिल्ली में भी ये जो आकड़ा है ना रोज जो केसिस सामने आ रहे हैं ये हजार के उपर होता जा रहा है रोज और यही दिल्ली में चिंता का विश है अब आपने अनलॉक वण किया सब चीजें खोल दी और तब अगर रोज केसिस बढ़ेंगे और केंदर सरकार कह रही उस गती से टेस्टिंग नहीं बढ़ रही दिल्ली सरकार और केंदर की सरकार इसमें आमने सामने है और दिल्ली सरकार आरोप अब लगा रही है कि डॉक्टर्स जो हैं वो जल्दी नहीं बताते कि कब मौत हुई टेस्टिंग को लेकर वो सवाल खड़े कर रहा है और इन सव ठरांग लगाकर 606 पर गया और अब 6500 पर चला गया है यानि अगर आप देखेंगे 28 महीं से 4 जून करीब करीब एक हफते का वक्त है एक हफते में 316 केस से बढ़ते बढ़ते ये ग्राफ 650 पर गया यानि बिल्कुल हिमाले की चोटी को छूने की तरफ उपर बढ़ता जा रह रहा है यानि लगातार दिल्ली में केसिस बढ़ रहा है मरने वालों का आकड़ा भी बढ़ रहा है और हफते बर में 316 से 660 लोगों की जान चली जाए यानि करीब डबल हो जाए फिगर या डबल से थोड़ा कप या डबल से जादा ही है तो फिर सवाल तो उठेगा कि करने चाहिएं 31 माई को जो तारीख थी उसमें मौत हुई 13 मौत में इजाफा हुआ 57 और कुल मौत 473 थी यानि ये स्थिती थी फिर एक जून को क्या हुआ एक जून को 12 मौत हुई मरने वालों का आकड़ा जो है वो 50 बड़ा और 523 हुआ फिर 2 जून को 11 मौत की बात कही गया 33 हो गया और 556 हो गया इसी तरीके से 3 और 4 जून को आप देखिए जो मरने वालों का आकड़ा था और जो फाइनल फिगर था वो कहां तक चला गया तो इसलिए ये सवाल उट रहा है कि जो मौत हो रही है और जो इजाफा हो रहा है उसमें ये फर्क क्यों दिख रहा है ये तोटल फिगर जो है उसको लेकर सवाल खड़े हो रहा है इसी पर सियासत भी खूब हो रही है दिल्ली सरकार का आरोप है कि आरमल हॉस्पिटल जो है दिल्ली का वो ना सिर्फ गलत सैंपल की जाच कर रहा है बलकि रिपोर्ट भी देरी से दे रहा है इस आरोप पर स्वास्तिमंत्री डॉक्टर हर्शवर्दन ने दिल्ली के स्वास्तिमंत्री सतेंद्र जैन को नसीहत दीप कि राजनीती रही करिये काम पर फोकस करिये मुझे लगता कुछ लडापरवाई से काम हुआ है और तेको रिपोर्ट को पांस दिन में साथ दिन में आप देंगे अफसोच के देखिएगा एक पेशिंट उसकी तब्याद खरागा है उसने सेंपल दिया टेस्ट के लिए अब वो करोना हस्पिरल में जाते हैं तो हस्प पर पर टेस्ट करा लो रिपोर्ट का इंजार करते हैं हम आपको रिपोर्ट आते ही ले लेंगे अब पांच-पांच दिन साथ-साथ दिन इंजार करनी पड़ेगी उस दोराना अजरोस की तरफ़ खराब हो जाती है बृत खतरना के हैं तो हमने आदेश दिये हुए कि 24 घं करेंटे में रिपोर्ट दिजिए गा सतेन जी एक मिट ध्यान से सुनिए जरा एक टेस्टिंग की लबाटरी से साथ-स दस लबाटरी समने क्रिएट की हैं एक दिन में एक लाग चालिस हजार टेस्ट हम क्रिए कर रहे हैं और आज भी दिल्ली में जो हमने जो डियस्टी के अंदर बायो टेकनालोजी में लैप्स क्रिएट के महाँ पर आज भी सेंपल्स नहीं पहुंच रहे हैं तो जो जो सिस्टम के अंदर जो जो चीज़ें क्रिएटिड हैं आपको और लैप्स कोलनी आपको लीजिए हमां उसके लिए सपोर्ट करेंगे आपको ऐसा नहीं है प कोई किसी positive को negative कहने का आपको कोई अधिकार नहीं है किसी negative को positive कहने का कोई अधिकार आपको नहीं है इसलिए we don't want to get into these controversies ये किस तरीके से राजनीती हो रही है उसको लेकर भी सवाल खड़ा होता है और क्यूं ये स्तिती बने कि दो एक केंद्रिय स्वास्ते मंत्री और एक दिल्ली के स्वास्ते मंत्री को इस तरीके से चर्चा करनी पड़ जाए ये भी सवाल खड़ा होता है अगर आप दिल्ली मे कोरोना ग्राफ भी आपको देखना चाहिए वो तो इससे भी जादा भयावा लग रहा है मुंबई में कोरोना के केसे 44,000 के पार चले गए हैं 44,704 केसे मुंबई में सामने आ चुके हैं और मरने बालों का आकड़ा 1465 है मुंबई मुंबई में 24 गंटे में मुंबई में 1442 नए केस सामने आ गए और बीते 24 गंटे में हर गंटे दो लोगों की मौत हुई है ये मान कर चलिए मुंबई में तो मुंबई के आकड़े आपको जरा स्क्रीन पर दिखाता हूँ आपको समझ में आएगा कि क्यूं हम कह रहे हैं मुंबई सबसे खतरनाक स्थिती में इस वक्त फसा हुआ है कुल केसे देखिए 44,704 हो चुके हैं कुल मरने वालों का आकड़ा अकेले मुंबई का बता रहा हूँ ये पूरे राज जी का नहीं बता रहा हूँ पूरे सिर्फ मुंबई में 1465 लोगों की जान करोना की वज़से गई है चॉबीस गंटे में 1442 केस मुंबई में सामने आए हैं और 48 लोगों की मौत हुए यानि हर गंटे दो लोगों की जान करोना की वज़से मुंबई में जा रही है ये हालत हैॉस मुंबई में, जहां ये जो आंकड़ा आप देख रहे हैं, ये कम होने का नाम धीमा होने का नाम नहीं ले रहा, ये आंकड़ा रुक जाए ये नहीं हो रहा, 24 गंटे में केसि लगातार सामने आ रहा है, कुरोना का ब्लास्ट मुंबई में कैसे हुआ, इसको अ 704 मतलब अगर आप इस ग्राफ को देखेंगे एक कोई भी वेक्ति जो मुंबई में रहता होगा वो क्या चाहेगा कि अगर ग्राफ उपर गया कहीं तो नीचे आए कहीं तो नीचे आई यह लकिन अगर आप इस पूरे ग्राफ को देखेंगे नीचे आने का सवाल ही नहीं 38000 स तो देश के लिए भी चिंता बढ़ती है कि वहां क्यों है हालात बन रहे हैं यह बार बार हो रहा है अब आपको मौत का ग्राफ दिखाता हूं मुंबई में कैसे मौत का ग्राफ बढ़ा है यह देखिए 30 जून को 1227 मौते हुई थी 31 मही को फिर बढ़ा 1289 हुआ 1319 1368 हो गय और 1417 हो गया अब इसमें यह तो नहीं हो सकता था कि मरने वालों का आकड़ा नीचे आ जाएगा यह तो नहीं हो सकता लेकिन यह जरूर हो सकता था कि यह यह ग्राफ जो steadily उपर जा रहा है वो अगर थोड़ा नीचे आता है इसकी रफ्तार कम हो जाती थोड़े मौत कम होती तो लोगों को थोड़ी शांती मिलती कि भई कुछ तो कंट्रोल हो रहा होगा कुछ तो ऐसा हो रहा होगा वेवस्ताएं वैतर हो रही होंगी लेकिन वो भी होता मुंब एक जून को आप देखे 1413 केस आए 40 लोगों की मौत हुई दो जून को 1117 केस आए 49 लोगों की मौत हुई 1276 मौत 1442 केस 48 मौत ये कुरोना पॉजिटिव और मरने मालों का आकड़ा है अब ये चिंता का विश है ना ये देखिए ये तो उपर नीचे थोड़ा बहुत हो रहा केस आए उपर नीचे और बहुत मार्जिन ऐसा नहीं कि बड़ा हो जाए कि आपको लगे कि चलो ठीक है कुछ सुधार हो रहा हो लेकिन ये जिन्दगिया जाती है तो लोगों की चिंता बढ़ जाती है 40 49 49 48 मतलब घटने का नाम नहीं है अगर ये मरने वालों का आकड़ा घट जाता एक दिन में जो मरने वालों का आकड़ा है तो थोड़ी लोगों को रहात मिलती पर ये भी नहीं हो रहा है महराश्र में और इसलिए महराश्र के इस कॉरोना मीटर को लेकर चिंता सबसे जादा बनी हुई है मुंबई में कोरोना का विसवोट है महराश्र के आकड़े और परिशान करने वाले हैं जहां टोटल केसेज महराश्र की अगर आप आपको बात बताओ ओवर ओल देश में आप देख रहे थे कि दो लाग चब्वीस हजार के करीब केस है उन दो लाग चब्वीस हजार में महराश्र का कोंट्रिबूशन 77,793 केस का है और मरने वालों का आकड़ा 2,710 है और देश में 6,000 से मौते हैं बीते 24 गंटे में अकेले महराश्र में करीब करीब 3,000 केस मानके चलिए अब इस ग्राफ को देखते हैं कोई बाहर निकलेगा तो उसकी हालत क्या होगी उसकी चिन्ता कितनी ज्यादा होगी आप सोचिए हमारे साथ कुछ सायोगी जुड़ रहे हैं दीकशापांडे दिल्ली से लाइव है दिनेश मौरिया मुंबई से लाइव है विशाल प्रताब सिंग लखनाउ से लाई हुए पहले मुंबई चलते हैं दिनेश मौरे के पास दिनेश ये जो मुंबई में लगातार केसिस बढ़ रहे हैं इसकी वज़ा सरकार क्या मानती है और इसको लेकर क्या हो रहा है देखें दो चीज़े एक तो सरक बी अंसी के तमाम कोशिशे थी ज़ादा जो एलान करें कि हम बड़े पहमाने पर टेस्ट करें और बाकी चीज़े करें उनके तमाम कोशिशे फूरी तर से फेल नजर आ रहे हैं क्योंकि इतने सार एफर्स लेने के बावजूद भी नमबस कम नहीं होने लगातार वो आकड़े बढ़ते जा रहे हैं इसकी दूसरी बड़ी वजह है आम लोग भी है क्योंकि केंद्र और राज्य सरकार लगातार लोगों से कह रहा है कि सामाजिक दूरी का पालन करें घरों से बाहर ना निकलें लेकिन मुंबई में करीब 60 पीसदी आबादी जो है वो जुग्यों और छोटे-छोटे बस्तियों में रहती है और यहीं पर सबसे ज़ादा लॉकडाउन का उलंगान होता लोग कभी भी आप सुबह दोपहर शाम कभी भी निकल जाए यहाँ पर लोगों की भीड आपको सड़क पर दिखाई देगी बाजारों गलियों में लॉकडाउन के बावजूद भी यहाँ पर हमेशा भीड रहती है तो इस सामाजिक दूरी का पालन ना होना एक बड़ी वज़े है कि यहाँ पर संक्रमन बढ़ रहा है दूसरा खास और पर बस्ती इलाकों में वहाँ पर लोग जो है वो सारवजरिक सोचाले का इस्तमाल करते हैं और चुकि लोगों के घर छोटे छोटे हैं सोचाले नहीं है इसे में उन्हें मजबूरन कम्योटी टॉलेट्स के इस्तमाल करना पड़ था और ये भी कम्योटी टॉलेट्स एक संक्रमन बढ़ने की और बड़ी वज़े ये दो प्रामुक वज़े है जहाँ पर प्रत्तक्ष और प्रत्तक्ष रूप से आम लोग जो है वो कोरोना के संपर्क में चपेट में आ रहे और कोरोना संक्रमीत हो रहे वही दूसरी तरफ को जादा ट्रेस करें ताकि इसका संक्रमन और फैलिफ जरूरत इस बात के कि स्लम इलाकों में और जादा सक्ती से लॉक्डाउन को लागो करें क्योंकि अगर नहीं करेंगी अब चूंकि आज यहां पर जो है फेस्टू शूरू हो गया महराष्ट में जो लॉक्डाउन अन रहे हैं इसको लेकर क्या वज़ा मान रही है दिली सरकार? वज़े जो समझा जाए वो ये की तैयारियां सरकार और प्रशाशन की जरूर बढ़ी हैं लेकिन सावधानियां काफी जादा घड़ गई हैं अगर हम देखे पहले जिस तरह से कोरोना का कोई भी मामला सामने आता था तो उसके संपर को ट्रेस किया आता था उन्हें पेशिंट को जगे जगे अस्पतालों में भटक भटक कर जब वो फाइनली जी टीबी अस्पताल पहुचे हैं तो वो खुद बाहर बैठे हुए हैं वो डारेट संपर्ट में आया है उनका कोई टेस्ट नहीं हुआ है और ऐसी तस्वीर जगे जगे पर देखने को मिल रही है कि यहाँ पर जिस तरह से आरोप पतरोप चल रहा है तो इसके परे जाकर काम करना बहुत जरूरी है और देंकि मुख्यमांत्री अर्विंद केजिवार खुद ये बार-बार कहते थे कि 70% 80% केसे हैं जो एस्म्टेमेंटिक हैं जिनमें लक्षन नहीं है और आप टेस्ट गुजराद के किस शहर के रिपोर्ट डराने वाली है वो भी आपको बताएंगे इस चोड़ से ब्रेक के बार और शहर एमदबाद की एमदबाद में टोटल केस बढ़कर 13,000 के पार चले गए हैं और मौत का आखड़ा 938 हो गया है तो ये एमदबाद की स्थिती है 13,354 केस और मनने वालों का आखड़ा 938 बीते 24 गंटे में एमदबाद में 291 केस आए हैं और मनने वालों का आखड़ा 28 पर है अब आको ओवराल गुजराद की तस्वीर दिखाता हूँ ये सिर्फ एमदबाद की बात हुई अब गुजराद का हाल देखिए गुजराद में 18,601 केस सामने आचुके हैं मनने वालों का आखड़ा यहां पर भी डरावना है 1122 लोगों की मौत गुजराद में हुई है बीते 24 गंटे में क्या हुआ चार सो बानवे केसिज आए हैं और मनने वालों का आखड़ा 33 है अब आप दिल्ली और मुंबई से कंपेर कीजेगा तो 1100, 1200, 1300 केसिज के सामने 492 चोटा आखड़ा लग सकता है लेकिन यह 492 भी क्यों है यह सवाल पूछना है क्योंकि हमें तो इस कर्व को इस ग्राफ को नीचे लाना है दिल्ली एंसियार पूरी तरह कोरोना के फंदे में फसा हुआ है दिल्ली के आखड़े डरावने हैं यह हमने तरकिये है हर्याना के मुख्यमंतरी का की दिल्ली से केसिज आ रहे थे अब दिल्ली से केसिज आ रहे हैं और 215 अगर रोज आ रहे हैं तो इसका इलाज क्या है उपाय क्या है यह भी तो समझना होगा और ढूड़ना होगा वहीं लखनाओ में कोरोना की रफ्तार भी कम होने का नाम नहीं ले रही लखनाव में टोटल 423 केस है और बीते 24 गंटे में 14 नए केस आए डोटल केस 423 लखनाव में और नए केस 14 सामने आए हैं लखनाव की अगर हम बात करें अब अगर आप दूसरे ऐसे बड़े शहरों से राजधानियों से कमपेर करेंगे तो लखनाओ में स्थिती कम दिखती है लेकिन ये भी रोकना है इसलिए हम ये जरूर पूचेंगे कि ये स्थिती क्यों है उस उत्तर प्रदेश में जहां केसे कम हैं तो लखनाओ में 14 एक बार में कैसे आ रहे हैं विशाल प्रताप सिंग हमारे साथ बने हुए है आपके पास लखनाओ नौईडा का हाल आपके सामने ग्राफिक्स में रखता हूं यहां कुल केसे जो अब तक सामने आए वो 558 है और 31 नए केस सामने आ गये हैं तो लखनाओ और नौईडा दोनों ही जगा नए केसे सामने आ रहे हैं ये एक चिंता का विशे है और ये उस उत्तर टेस्ट रोज कर पाएंगे तो टेस्टिंग बढ़ रही है ये अच्छी बात है लेकिन ये जो केसे बढ़ रहे हैं इनको भी रोकना होगा मैं मानता हूं कि दूसरे शेहरों के मुकाबले ये केसे कम हैं बहुत कम हैं लेकिन इनको भी हमें जीरो पर लाना है हमारा टार्ग झाल झाल